हेलो एबरीबन वलकम टो माई चैनल तो आज की इस वीडियो में हम यहापर मोरी डिजान बनाएंगी तो इसकी चोड़ाई मैंने तीन इंच रखी है तो अब हम यहापर क्या करेंगी पहले एक सीधी सिलाई लगा लेंगी तो यहापर मैंने सिलाई को लगा लिया है अब हम यहापर इसी सिलाई में कुछ तरह से लहर बना लेते हैं तो हमने यहापर एक तरब से कुछ तरह से सिलाई को लगा लिया है और इसी तरीके से हमें दूसरी तरब भी सीधी सिलाई लगा कर इसमें लहर बना देनी है अब हम यापर एक बड़ी से कुछ तरह से लायर बनाएंगे तो इस तरह से निसान लगा लेते हैं तो हमने निसान लगा दिया है और इसी निसान के उपर हमें कुछ तरह से सिलाई लगानी है फिर हमें आपर कुछ तरह से पत्ती बनाएंगे इस तरह से हमें पूरे में पत्ती को बनाना है तो आप लोग देख सकते हैं कि हम किस तरह से पत्ती को बनाती हूँ तो हमने यहाँ पर निसान लगाया है तो उसी निसान के उपर हमें कुछ तरह से सिलाई लगानी है और बीच में हमें कुछ तरह से सीधी सिलाई लगानी है अब हम यापर सिलाई के उपर सिलाई लगा देंगे और यापर दूसरी पत्ती बना लेंगे इस तरह से हमें पत्ती बनानी है ठीक है बहुत ही सिंपल और सुन्दर सी हमारी मोरी डिजान बनेगी इसमें भी हमें बीच में सिलाई लगा देनी है इस तरह से और यहां पर सिलाई के उपर सिलाई लगा लेंगे और यहां पर तीसरी पत्ती बना लेंगे तो इसी तरीके से हमें पूरे में पत्ती को बना लेना है और दोस्तों प्लेज इस वीडियो को लाइक भी कर देना क्योंकि आप लोग लाइक कर ना बोल जाते हो तो प्लेज इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना तो यहां पर मैंने पूरे में डिजान को बना लिया है और इतरह से हमारी जो पौँचे की डिजान बुबन का त्यार हो गई है तो उम्मिद करती हूँ कि यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूले और बैलाकन को भी दबा दे जिससे जो हमारी आने बाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई आखित तक वीडियो देखने के लिए ठाइंक्यू